नमस्कार उस्तों मैं एक्षे पांदे स्वागत करता हूँ और इस वीडियों हम बात करेंगे एससी टीर टू के उपर तो कल जो था वो टीर टू हुआ है कैसा आया था वह आपको बताऊंगा जो जी वैसे पेपर आपको मिली गया हो टॉपिक आपको पता चल गया होगा कि कै अब इसकी टाइपिंग कब हो सकती है और कुछ जो थोड़े से एक्स्ट्रा जो आपको डाउट हो कि मेरे इतने माक्स हैं तो क्या हो सकता है तो उस पर पूरा हम इस पर इस वीडियों में बात करेंगे तो दिखिए सबसे पहले तो मैं बता दूं कि अगर आपका CGL का है अ मैंने पॉइंट बताया था आठवा टॉपिक पॉपलेशन क्राइसिस या जनसंख्या विस्पोर्ट जनसंख्या नियंत्रन इसी पर हमारा CHSL में आपका जो है ऐसे आया था आपको 200 वर्ट्स में लिखना था तो अगर वह यह कि अगर पहले से आप प्रिपरेशन करके जाओगे तो आपके पास थोड़ा सा डेटा होगा अपन डेटा को पिरो के लिखोगे तो और अच्छी इमेज बनेगी तो यह सीजियल के लिए आप इन सभी को एक काफ़ी कुछ मिल जाएगा आपको राजसभा विसेश में भी आप कर सकते हैं और आप चाहें तो दिश्टी जो है जो साइट है आईस वाली वहां से भी आपको हिंदी में बहुत कुछ मिल सकता है इंग्लिस में तो आप सर्च करिए कई आपको पेज़ेस मिल जाएगे नि चोटा भाई था और आप थे शिव मतलब यह इस नाम से और एड्रेस आपको दे रखा था लोधी रोडवाला तो आपको लिखना था एक लेटर जिसमें आपको बताना था कि मोबाइल का बहुत जो यूज कर रहे हैं इससे टाइम वेश्ट होड़ा है जितनी भी हानिया हो उसकुछ नहीं आया था सिंपल से लेटर आया है तो यह दोनों आपका था टॉपिक और जिन्हों थोड़े से प्रिपेशन कर रहे हैं तो इसली कर सकते हैं तो अभी मैं कहूंगा सीजियल के लिए आप इन टॉपिक को फिर से कर लो और बहुत हद तक पॉसिबल है वाटर क प्राइड प्रम्लम जो है वह आनी जरूर है और प्लास्टेट बैंट देखो भी जो अपका वहां पे सेंगत्रास्तंग में भी मोदी जी ने जो दिया था उसमें प्लास्टिक बैंग को यूज़ किया है मतलई उठाय को पड्राइब था फो देंग में मताया इनको कर लो ठीक है अच्छा अब बताते हैं बात करते हैं कि इसकी टाइपिंग से चलो पहले एक बात करते हैं कि कितने मांक से आपके तो आप सिक्यूर हो तो इस बार जो जनल को टॉप गई है तो 135 का मतलब है कि अगर डिस्कृप्टिव में दो टॉपिक डिस्कृप्टिव का ऐसा है क कि ऐसा नहीं इसमें एवरेज मांक्स लोगों के अधिकतर होंगे जैसे कुछ टॉपिक ऐसा आजाए कि इसमें मतलब इसे मान लोग कोई योजना पर लिखिए तो जो टॉपिक पर लिखेगा उसको मांक्स ज्यादा मिलेगा जो नहीं लिखेगा वह सीथे कम हो जाएगा त तो उससे काफी फरक पड़ जाता लेकिन जब यह ऐसे टॉपिक आयते हैं जनसंख्या नियंद्र या वैसा करें तो इसमें सभी लोग कुछ नो कुछ तो लिख देते हैं तो एवरेज मांक्स आप मान सकते हो कि लोगों को 50 नमबर तो मिली जाएगा अगर मतला उसने दोनो इस नमबर है तो मतलब कम से कम आपको यह दोसों को बेरियर है इसको क्रॉस करना पड़ेगा मैं जनरल के बच्चे के लिए बात कर रहा हूं तो दोसों नमबर अगर आपके बन जा रहे हैं जैसे किसी के साथ हैं या किसी के 150 हैं और उसने ऐसे अगर थोड़ा बहुत तो ऐसा नहीं है तो अगर आपको एक एवरेज मार्क मिलेगा 50-60 फिर भी आप बहुत अच्छा कर सकते हैं लेकिन अगर आपके 135-40 नमबर है और आपके 70 तक बहुत आपको ऐसे बहुत अच्छा को क्योंकि आपने पहले से प्रिपेर कर रहा होगा तो आप यह समझ सकते है कि आप बहुत अच्छे आपको पोस्ट मिल जाएगी तो टाइपिंग जो है आपकी वो टाइपिंग वोगी दिसंबर तक में जो मुझे जहांत लगता है इतना पॉसिबल जो डेट है क्योंकि इससे पहले अभी लगता नहीं क्योंकि पहले वो 17 वालों करेंगे उसके अभी इसको थोड़ा से रोकेंगे और दिसंबर तक आपके पास टाइम है तो अभी आपका चलना है सेतंबर खताम हो गया अक्टूबर आ गया तो अभी भी दो महिने में अगर आप आज जीरो पे हो नो तो भी जीरो तो किसी स्पीड नहीं होती है आपकी कुछ नहीं तो स्पीड होगे अगर आपने बिल्कुल भी अपकर टाइपिंग नहीं सीखिए तो फिर भी अगर आप दो महिने अगर अच्छे से प्रैक्टिस करोगे तो आप दो महिने में आराम से 35 के स्पीड ला सकते हो बस आपको क्या करना है डेली आपको मतलब टाइपिंग करनी है आ आप कहीं कोचिंग लगा लो भले वो कित्ते रुपए ले क्योंकि अभी इस वक्त पैसे मत देखो जौब पक्की हो सकती है ठीक है क्योंकि टाइपिंग नहीं क्लियर होगी तो दिक्कत होगी या तो अगर आपको घर पे अगर आप प्रैक्टिस कर सकते हो तो यही होता है डिली रूटीन नी बन पाता है अगर आप इतने ज़एदा फोकॉस्ट हो तो तो आप कर सकते हो घर पे लेकिन अगर आप आप मतलब अगर टाइम को पास कर सकते हो यह से होता नहीं एक टालते रहते हैं तो आप कोई कोउजश्टियूट जाइन कर लो जहां पर टाइपे सिखाते हैं तो सिखाना कुछ नहीं है बस आपको वो बताएंगे उसके बाद करना आपको यह सब लेकिन यह एक डेली हैबिट बनी रहेगी आपका पैसा जाता रहेगा आप जाओगे डेली क्लास करोगे और फिर वहां पर जब क्लास करोगे दस लोग मिलेंगे आपको को उनसे कंप्टीशन होगा फिर वह हो सकता है आप घर पर भी आकर फ्रेक्टिस करो एक फ्रोड़ासा नर्शा टाइप का हो जाएगा टाइपिंग का तो इस वगवल आपको टाइपिंग पर ध्यान देनी है और कहीं कुछ पर फोकस नहीं करना है आप टाइपिंग पर ध्या